मेरी माने मेरे ली मुंटा लपिया नियम पराद चान वारे का मेरी माने मेरे ली मुंटा लपिया हां जी दोस्तों एक वार फेर तोड़ा पंजाबी कराड़ू चैनल वीच बहुत बहुत सवागत है अजसी पंजाबी इंडस्ट्री दे एक होर सितारे दी बायोग्रफी लेके थोटे सामने हाजर होयां जी हाँ दोस्तों आज जापा गल करांगे बहुत जबरदस्त परसनेलेटी दे मालक ते बहुत वधिया ते मिठी अवाज वळे सिंगर राजवीर जवन्दा दे जीवन वारे उन्ना दी फैमली वारे ते उन्ना दे करियर वारे दोस्तों वीडियो शुरू करन तो पहला निच्चे दिते रेट कलर दे बटन ते कलिक करके चैनल नू सब्सक्राइब जुरूर कर लो ते नोटिफकेशन वड़ी कंटीनू जुरूर दबालो ता जो हर नवी वीडियो तो हटे तक सब तो पहला पहुंच सके आओ दोस्तों वीडियो वल वाद्देया राजवीर जवन्दा दी जीवनी दी गल करिये ता राजवीर जवन्दा दा जनम तेई दिसंबर 1988 नू पिंडपोनना जगराओं जिला लोदे आना विखे होया इन्ना दे पिता दा नाम कर्म सिंग जवन्दा ते इन्ना दी माता दा नाम परमजीत कोर है राजवीर जवन्दा नू सिंगिंग दा शौंक बचपन तो ही बहुत ज़ादा सी इन्ना ने अपनी स्कूल दी पड़ाई सनमती विमल जैन स्कूल जगराओं विच कीती ते इस्तों बाद इन्ना ने अपनी ग्रेजुएशन दी पड़ाई लेई डियेवी कॉलेज जगराओं विच दाखला लेया पोलेज वीच ही इना ने अपना पहला लिखिया होया सौंग गाया सी जो यूटूब ते काफी सुने गया जिस सौंग नाल इना ने काफी पहचान बना आलेई सी जिसनू तुसी इंग खुद यूटूब उपर राजवीर जवंदा फस्ट सौंग परके सुन सक देऊं। राजवीर जवंदा नूँ बच्पन तो सिंगिंग नाल प्यार होण करके इना ने अपने सिंगिंग दे हुनर विच वादा करन लई। लाली खान नूँ अपना उस्ताद बनाया ते उना तो म्यूजिक बारे पूरा ग्यान लेया। ग्रेजुएशन पूरी होण तो बाद इना ने थेटर दी में पंजाबी उनिवस्टी पटेाडा विच कीती। जदों ए उनिवस्टी विच पढ़दे सी ता ए पंगडे विच बोलियां पाउंदे सी जिस करके लोग इना दी बहुत सहारना कर दे सी क्योंकि इना दी आवा साहिब जादा अजीत सिंग दी वार गाई सी ते जिसनू सुनके लोग का ने इना दी बहुत प्रसंसा कीती। दोस्तों थोनू इक गल होर दास देए कि जदों राजवीर जवन्दा युनिवस्टी विच थेटर दी पढ़ाई कार रहा सी ता ओथे इना दी फील्ड दे होर साथी सी जिमे, कनवर गरेवाल, जोवन संदू, ते कुलविंदर बिला। ते प्रमातमा दा क्रिश्मा देखो आज ए साब भी बहुत मशूर हान। दोस्तों जे अपा गाल करिये राजवीर जवन्दा दे म्यूजिक करियर दी ता इना दा सबतों पहला कुंदा सिंग ताल साथी वाल दा लिख्या होया डेब्यू सोंग मुकावला आया सी, जिसनाल इना ने पंजाबी इंडस्ट्री विच अपना पैर रख्या, ते ए सोंग बहुत सुपर हिट होया, इस तो बाद इना ने होरवी सोंग गाये, जिमें कली जवन्दे दी, दुग दुग वाले यार कंगणी, ते दोस्तों तो हाँ नू दस द ये, कि कंगणी गाणे ने राजवीर जवन्दे दा नाम पूरी दुणिया विच मशुहूर कर देता, इस तो बाद ता राजवीर जवन्दे दे एक तो एक सुपर हिट सोंग आउं दे गए, जिमें होन वाला सरदार, मित्रा ने दिल मंगया, ते सरदारी, ते होर वी बते रे सोंग ने, दोस्तों जे अपा गल करियर राजवीर जवन्दा दे फिल्मी करियर दी, ता इना ने सबतो पहली पंजाबी मूवी मिन दो तसील दार नी विच कम गीता, इस तों बाद इना दी एक होर मूवी आई, जिस दा नाम जिन्द जान, ए फिल्मा काफी फेमस होईया, दोस्तों होन अपा गल करियर राजवीर जवन्दा दियां होबीज दी, ता इना नू बुलिट चलाउना, खूबसूर्त थावा ते कुमना, ते पंगड़ा पौना, बहुत पसंद है, दोस्तों जे अपा गल करियर इना दे फ फेस्टिवल विच तुम भी वजाया कर दे सी, ता इस दोरान इना ने कई मैडल्स ते ट्रोफियां जितियां, दोस्तों अज दे ले एना ही, ते तोहा नू ए वीडियो किद्दा लगी, अपने विचार कमेंट बोक्स विच जुरूर लिखो, ते नाले वीडियो नू वद लोड करिये, ता उस दी जान करी तोहा डे तक सब तो पहला पहुंच जावे, तोस्तों वीडियो शुरू करन तो पहला जे तुसी हजे तक पंजापी करावड चैनल नू सब्सक्राइब नहीं कीता, ता होने सब्सक्राइब कर लो, ता जो हर नभी अपडेट दी जान करी तो हनु सब तो पहला मिल सके, आओ दोस्तों वीडियो वाल बातेया, मैंडी तकर दा जनम 1 मई 1987 नू वालवर हैंटन यूके बिच होया, इन्ना दा रियल ने मंदीप कौर तकर है, इन्ना दे जनम तो पहला इन्ना दा प्रिवार पिंड मल्ली आडा शेहर फकवाडे विच रहेंदा जी, पार इन्ना दे पिताजी बिजनस दे सिलसले विच पूरे प्रिवार समेथ इंगलेड चले गए सी, ते उते ही इन्ना दा जनम होया, इन्ना दे दादाजी दा नाम सरदार दर्शन सिंग तकर है, मैंडी तकर दे माताजी हाउस भाइब ऑन ते इन्ना दी सिस मेंडी तकर ने बच्पन तो ही अपने आपने कदेवी मुंडिया नालों काट नहीं सी समझया ज़दों ए स्कूल विच पड़ दी सिता एना दे स्कूल दी होकी ते रगविधी टीम विच एना नुँ छटके बकी सारे मुंडे सान मेंडी तकर ने अपने फिल्मी करियर दी शुरुवात 2009 विच कीती जदों ए यूक के छटके मुंबई आ गए एथे आके एक कई प्रडियूसर्ज नुँ मिले एथे एना ने सबतो पहला पजापी मुवीज विच अपना करियर बना उन्दा फैसला लिया जिस दे 60 विचों 2010 विच एना नुँ पपू मांदे नाल एक कम सन ओप स्वायल मुवी विच कम करन्दा मोका मिले ते ए मुवी बहुत ज्यादा सुपरहिट होई दोस्तो इस दो वाद मेंडी तक्कर ने होर भी पथे एरिया फिल्मा विच कम कीता जो बहुत सुपरहिट होईया जिवे मिर्चात अंटोल स्टोरी, इश्क करारी, अरतास, रपदा रेडियो ते होर भी मुवीज हन जो सुपरहिट होईया इस तो इलावा दोस्तो मेंडी तक्कर ने हिंदी ते तामिल फिल्मा विच भी कम कीता इना दी पहली हिंदी मुवी 2012 विच पुम्बो आई सी जो की काफी सुपरहिट रही ते इना ने तामिल मुवी बिर्यानी विच भी कम कीता सी दोस्तों जे आपा इन्ना दे अवार्ड्स दी गाल करिये ता इन्ना ने 2013 विच आई पंजापी मुवी बिर्चा दे अंटोल्ड स्टोरी जोकी बहुत ज्यादा सुपर हिट होई सी जिस विच इन्ना नू बेस्ट एक्टरस दे तोर ते पीटीसी पंजापी फिल्म अवोर्ड्स मिले आ सी ता इन्नानू होर्स राइडिंग ते मूवी देखना बहुत पसंद है इस्तों इलावा इन्ना ते फेवरेट एक्टर एमी विर्क अमरिंदर गिल ते दिलजीत दुसांज हान दोस्तों चे आप मेंडी तक्कर दी मेरिज दी गल करिये ता एहले अनमेरिड हान मेंडी तक्कर दा नेचर बहुत स्वीट है ते नाल ही ए लोकांदी हल्प करके बहुत कुश होंदे हान जिस कार ने 2016 विच खाल सा एड्स दे फाउंडर रवी सिंग जीनू मिले ते इराग बॉडर ते बेस हारा ते लोड वंद लोकांदी मदद कीती दोस्तो जे आपा मेंडी तक्कर दी नेट वोर्थ दी गाल करिए ता इना दी नेट वोर्थ दास लख डोलर्स तो भी वाद है आज जासी गाल करांगे तेजी नाल फेमस होए सिंगर नाट ग्यारा याणी की सितु मूसियाले दी लाइफ बारे फेमली बारे ते उनादे करियर बारे ते नाल ही तोहा नू दसांगे सन 2015 मीचे सितु मूसियाले दे दिलते केडी ठोकर लगी सी जिसने उसनू स्टार पना अधत्ता दोस्तो वीडियो शुरू करन तो पहला नीचे दिते रेट कलरते बटन ते कलिक करके चैनल लू सब्सक्राइब जरूर कर लो ता जो हर नमी वीडियो तोहा टे तक सब तो पहला पहुँझ सके आओ दोस्तो वीडियो वाल वातेयां शुपतीब सिंग सितु याणी की सितु मूसियाले दा जनन 11 जून 1993 में विच मान सा जिले दे पिंड मूसा विच होया इनदे पितादा नाम सरदार पोला सिंग सिद्धु है ते माताजीदा नाम चरनकोर सिद्धु है जो की पिंड मुसा दी सरपांच भिला है सिद्धु मूस्याले ने अपनी स्कूल दी पड़ाई पूरी करन्तो बाद इलेक्ट्रिकल इंजिनेरिंग दा सुपना लेके गुर्णानक तेव इंजिनेरिंग कोलेजिलु दे अना विच दाखला लेया दोस्तो सिद्धु नू बचपन तो ही सिंगर बणन दी देलो इच्छा सी इसलेई ओ अपने गाणे रिकार करवावना चाउंदे सी दोस्तो सिद्धु मूस्याला शुरू विच अपने सोंग खुद नहीं सी लिख्या करदे इसलेई एना ने ओस समय दे मशुहूर गीत कारां तो जिनना ते गाणे बहुत ही सुपरहिट हुंदे सी ओना तो अपने लिए एक वधिया गाणे दी मंग कीती पर ओना ने इसलेई बहुत ज़्यादा पैसे दी मंग कीती ते उस वेड़े ए एने पैसे नहीं सी दे सकदे जिस कारण एक काफी ज़्यादा उदास हुए ते कुछ गीत कारां ने एना नू लारेया विच्वी रख्या इक दिन एना नू एक मशुहूर गीत कार दा फोन आया ते ओ सितू नू अपना गीत तेली राजी हो गया ते कैनदा कि सितू तू मेरे पिंड आके गीत ले जा इस नाल सितू मुझसे वाड़ा दी खुशी दा टिकाना नहीं रहा ते ओ गीत ले ले ली चड़ा गया रास्ते विच बहुत तेज मी होन करके ओ सारा पिज गया सी जदो सितू ने उसनू पिंड पहुंच के फोन कीता ता ओ कैनदा कि सितू आज मैं तेनू गीत नहीं दे सकदा तू फेर किसे दिन आई एक अल सितू मुस्याडा दे बहुत ही जादा दिलते लग गई उस फेरे सितू मुस्याडा कोलेज विच पढ़ रहा सी ते उदास होके अपने होस्टल विच वापिस आ गया इस तो बाद उसने फैसला लेया कि हुन तो ओ अपने गीत खुद ही लिखके गाया करेगा ते किसे होर ते लिखके होए गीत कदे नहीं गायेगा इस तो बाद सितू ने अपने गाणे खुद लिखने शुरू कर देते शुरू विच इनना नू सोंग लिखन विच बहुत मुश्किला आया पर ए मेनत करते गई ते एक सोंग लिखिया जिजदा नाम सी लाइसेंस इस सोंग नू तो ही आर सोणा विच निंजे ने सिलेक्ट कीता ते गाया ए सोंग काफी सुपर डुपर हिट रहा इस पिच्छों अपनी डिगरी पूरी होन तो बाद ए अपनी अकेदी पड़ा इली कैनेडा चले गए ओथे ही इनना ने अपना गाणा जी वैगन गाया ए सोंग काफी हिट होया ते इस सोंग ने काफी रिकोर्ड बनाए इस सोंग ने सिद्धू मूसियाले नू रातो रात इक सुपर स्टार पड़ा देता इस तो बाद सिद्धू मूसियाले ने पिच्छे मुण के नहीं देख्या ते होर भी पते रे सोंग्स काए जो सुपर हिट होये जे में सो हाई, इट्स आल अबाउट यू, जस्ट लिसन ते टोचन इनना तुवारा काए के ते मशुहूर होये सोंग्स दी गिंती पहुत ज्यादा है सिद्धू मूसियाला ने एक के संताली सोंग भी गाया जिस विच होलिवूड सिंगरा ने भी काम कीता जिसनाल सिद्धू मूसियाला कल्ला पंजापी इंडस्ट्री ही नहीं सगो होलिवूड इंडस्ट्री विच भी मशुहूर हो गया इनना ने अपने हेटर्ज नू जवाव देल ली लाइफ स्टाइल सोंग रिलीज कीता ते इस गीत नू लोका द्वारा बहुत पसंद कीता गया दोस्तो सिद्धू मूसियाला अपनी माता जीनू भी बहुत प्यार करता है ते इनना ने अपनी माता जी दे जनम दिन ते टियर ममा सोंग रिलीज कीता सी ते इस गीतनू लोका ने बहुत ज़्यादा प्यार देता दोस्तो जै आपा सितू मुसे आड़े ते अवार्ड़ दी गल करिये ता सितू मुसे आड़ा दा कहना है कि मेंनू किसे भी अवार्ड़ दी कोई लोड नहीं मेंनू बस अपने फैंस दा प्यार मिलदा रहे एना ही काफी है दोस्तो ज़े आपा कल करिये सिद्धू मुसे वाड़े कोड कारा ते उस दी नेट वोर्थ दी ता इना कोड रेंज रोवर हमर H2 ते फोर्च उनर वरगिया महंगिया कारा ने ते इना दी नेट वोर्थ लगपक 20 क्रोड रुपेतों भी उपर है दोस्तो अज आपा कल कीती मशुहूर सिंगर सिद्धू मुसे वाड़ा बारे दोस्तो तोहा नू ए वीडियो किता लगी कोमेंट पोक्स विच अपने बिचार जुरूर देओ ते ए भी जुरूर लिखो की तोहा नू सिद्धू मुसे वाड़ा दा केड़ा सोंग सब तो ज्यादा पसंद है ते नाल ही इस वीडियो नू लाइक जुरूर करते हो तोहा टा हर एक लाइक साटे ली मोटिवेशनल दा कम करता है एक वार फेर हाजर होया पंजाबी इंडेस्ट्री दे बहुती मशु़ूर ते लखा दिला दी तड़कन सिंगर ते एक्टर गुर्णाम पुलर दी बायोग्रफी लेगे जिस विच गल करांगे गुर्णाम पुलर दे लाइफस्टाइल, फैमली ते म्यूजिक करियर बारे इसलिए वीडियो नू आन्त तक जुरूर देख्यो ते नाल ही जेकर तुसी पंजाबी क्रावड चैनल ते नमे हो गुर्णाम पुलर दा जनम अट परबरी 1995 नू पिंड कमल वाला तहसील पजिल का जिला फिरोजबुर विच होया इना दे पिताजी दा नाम बलजीत सिंग पुलर ते इना दी माता दा नाम लखविंदर कोर पुलर है इना दे पिताजी सरकारी नोकरी कर देने दोस्तो जे अपा गुर्णाम पुलर दी पड़ाई दी गल करिये ता इना ने म्यूजिक विच एमे कीती होया दोस्तो गुर्णाम पुलर नू सिंगिंग दा शोओं का बचपन तो ही बहुत ज़्यादा सी इस करके जदों वि इना दे स्कूल विच कोई सिंगिंग कूपिटिशन हुंदा ता ये उस विच पाटिसपेट कर दे ते कोल्ज विच भी इसे तरह ही पाटिसपेट कर दे रहे बचपन तो सिंगिंग नाल प्यार होन करके यह इसे लाइन नू अपना करियर बनोना चौँदे सी इस करके इना ने म्यूजिक दी सिख्या वी लई सिंगिंग करियर वीच अग्गे वदन लई इना दे माता पिता ने इना दा पूरा साथ देता जदो कुरनामपुलर अठ्वी कलास वीच पढ़ रहा सी ता उस वेले म्मेच वन ते सिंगिंग रियालिटी शो अवाज पंजाब दी सीजन पाइब चल रहा सी इस ओडिशन वीच इना नूँ पाइब करन्दा मोका मिलया ते इस वीच इना नूँ सलेक्ट कर लया गया इना दी परफॉर्मेस एननी वदिया सी कि ए सिंगिंग रियालिटी शो अवाज पंजाब दी ओडिशन दे विनर रहे इस तो बिना ए रियालिटी शो सारे गामा पा ते वोई सो पंजाब विच भी पाटिस्पेट कर चुके ने दोस्तो होना पकल कर देयां गुर्नाम पुल्र दे सिंगिंग करियर दी ता एनना अपने सिंगिंग करियर दी शुरुवाद 2014 विच कीती जदो एनना दोवारा गाया पहला सोंग हीर जहियां कुडियां आया सी इस सोंग नाल एनना ने पंजाबी इंडाश्ट्री विच एंटरी कीती पर इस सोंग नाल एनना नू ओक पहचान नहीं मिली जो ए चाउंदे सी एनना नू असल पहचान ओदो मिली जदो दो है और 2016 विच एनना दा रखली प्यार नाल जिमें मर्जी सोंग आया सी एस सोंग बहुत ज्यादा सुपरिट रहा ते इस सोंग दे नाल गुर्णाम पुल्रदा नाम पंजापी इंडश्ट्री दे वटे वटे सिंगरा विच आउन लग गया इस पिछों गुर्णाम पुल्रदे होर वी कई सोंग आये जिमें डायमंड, गोरा रंग, तोन मार्दी, गुटियां पटोले इस सारे दे सारे सोंग सुपरिट रहे जे अपपा 2021 वीच चल रहे गुर्णाम पुल्रदे गीता ली गल करिये ता ओने पसंद बन की अग अत कोका कहर सवरका दा चूटा ते जान दोस्तों होना पा गल कर दे आप गुर्णाम पुल्रदे फिल्मी करियर दी दोस्तों जे अपपा गुर्णाम पुल्रदे अवार्ड्स दी गल करिये ता 2002 वीच इना नू बेस्ट डेब्यू मेल एक्टर दे रूप वीच पीटीसी पंजाबी फिल्म अवोर्ड दे नालसन मानित कीता गया जे अप गुर्णाम पुल्रदी मेरिजदी गल करिये ता एँ हले अनमेरिड ने दोस्तो ओना पकल कर देयां गुर्णाम पुल्रदीयां हो बिजदी ता एना नू सिंगिंग करना, बास्किट बाल खेटना ते जिम जाना पहुत पसंद है चेकर तुसी भी गुर्णाम पुल्रदे फैल हो ता ओना नू इस्टाग्राम ते जाके फोलो जुरूर दरो जिजदा लिंक तो हानू वीडियो दी डिस्क्रिप्शन विच मिल जावेगा दोस्तो तो हानू ए वीडियो कितना लगी अपने विच्यार कोमेंट बोक्स भी जुरूर देओ ते ए भी दसो कितो हानू गुर्णाम पुल्र दा केडा सोंग सब तो जादा पसंद है नाले वीडियो नू लाइक जुरूर करेओ तो हड़ा हरी का लाइक सड़ेली मोटी वेशनल दा कम करदा है आज आपा गल करांगे बहुती कूप सुरूत ते मोस्ट टैलेंटिड मोडल ते एक्टरस सोनम बाजवादी लाइफस्टाइल ते उनादी स्ट्रगलिंग लाइफ बारे इसलिए दोस्तो वीडियो नू आन्त तक जुरूर देख्यो ति जेकर तुसी सोनम बाजवादे फैन हो ता उनादा नू इंस्टाग्राम ते फोलोवी कर सकते हो जिस्दा लिंक थोनू थले वीडियो दी डिस्क्रिप्शन विच मिल जावेगा आउ दोस्तो वीडियो वल वादे हां सबतो पहला दोस्तो आपा गल कर दे हां सोनम बाजवादे जनम दी ता इनादा जनम 16 अगस्त 1990 नू नानक मत्ता रुद्रापुर उत्राखंड विके होया इनादा पूरा नाम सोनम प्रीत कोर बाजवाए पर एह इंडरस्ट्री विच सोनम बाजवादे नाम नलम शुहूर होये इनादी माता जीदा नाम रित्तु बाजवाए जोकी एक अध्या पगने इनादा एक ब्रदर भी है जे दोस्तो आपा सोनम बाजवादी पढ़ाई दी गल करिये ता इना ने अपनी शुरुवाती पढ़ाई जेसिस पबलिक पुराविच कीती इस तो बाद इना ने ग्रेजुएशन दी पढ़ाई देली युनिवस्टी तो प्रापत कीती सोनम बाजवादनू बचपन तो ही मोडलिंग करन्दा बहुत शौक सी ते ए मिस इंडिया बनना चोंदी सी इसलए एहे 2012 विच मुंबई चली गई ओथे जाक अपना मोडलिंग करियर शुरू करन्तों पहला एहे एर होस्टिस दा कम कर दी सी ते नाल नाल अपनी मोडलिंग दी ट्रेनिंग वी कर दी रही जिस दे फ़ल्सवरूप एना नू दोह यार तेरा मिच बैस्ट ओफ लक मुवी विच चुनेया गया जिस विच एना ने बहु 84 विच वी अपना रोल अधा कीता ते इस मूवी नू लोक मोडलो बहुत प्यार मिल या ते इस मूवी नाल इना दे बहुत फैन्स हो गे इस्तों बाद था इना ने जिन्यावी मूवीज विच कम कीता सारियां दिया सारियां ही सुपरहिट होईयां इना ने बहुत सारियां फिल्मां विच कम कीता जो की कुछ इस तरह ने सरदार जी, निक्का जैलदार, मन्जे बिस्त्रे, जिंदे मेरिये, गुडियां पर टोले, अडब मुटेयारां ते पुवाड़ा ए सारियां दिया सारियां फिलमा सुपर हिट होईयां एना दियां 2009 विच, कैरी ओन जटा टू, ते 2002 विच, अडब मुटेयारां मुवीज आईयां, जोकी बहुत ही ज्यादा सुपर हिट होईयां जिसले एना नू बेस्ट एक्ट्रेस दे तोर ते, पीटीसी पंजाबी फिलम अवार्ड्स दे नाल सनमानित कीता गया जे दोस्तों आपा सोनम बाजवा दे म्यूजिक करियर दी गल करियें, ता इना ने बहुत सारे पंजाबी सोंग्स विच भी मोडलिंग कीती है जिवें, सुर्मा, जटी जिवने मोड वरगी, ब्राउन शोटी जे दोस्तों आपा सोनम बाजवा दे व्यादी गल करियें, ता एहले अनमेरिड ने सोनम बाजवा ने दस्या की एह एक मुंडे नू प्यार कर दी सी, जिसने दोह यार स्ताना विच मेनू तोखा दे देता, ते मुड के मैं किसे नाल प्यार नी कीता, सिवाए फैमली दे दोस्तों जे आपा सोनम बाजवा दी होबीज दी गल करियें, ता एनननू शोपिंग करना, जिम विच वर्काउट करना, ते को मना फिरना बहुत पसंद है, एनननू डोग्ज नाल वी बहुत प्यार है दोस्तों आजापा गल कीती पंजाबी इंडस्ट्री दी मशूर अधाकार, सोनम बाजवा दे जीवन ते उस दे करियर बारे तो हाँ नू ए वीडियो के दा लगी, आपने विचार, कुमेंट बोक्स भी जुरूर देो, ते नाल ही वीडियो नू लाइक करके चैनल नू सब्सक्राइब जुरूर कर लो, क्योंकि अजी पंजाबी इंडस्ट्री नाल जुडी, हर खावर तो हाँ डे तक लेके आउंद करियर बारे, क्योंकि इस तरह पंजाबी इंडस्ट्री विच आए, सब तो पहला गल कर देयां दोस्तों एमी विर्क दे जनम दी, ता एना दा जनम 11 मई 1992 नू पट्याला जिल्या दे पिंड लोहार माजरा नाबबा विखे होया, एना दा पूरा नाम अमरिंदर पाल सिंग विर्क है, पर एना दे सारे दोस्त मित्तर ते करदे एना नू एमी गय के बलाओंदे सी, ते ए इसे नाम नाळ मशूर होय, एना दा प्रवार काफी पैसे वाड़ा सी, दोस्तों आपा एमी विर्क दी पड़ाई दी गल करिये, ता एमी विर्क ने आपनी शुरुवाती आया, इना कोल सिंगिंग दा जो भी हुन रहे ओ परमादमा दी देन है, एमी विर्क नू सिंगिंग दा शौंक बचपन तो ही बहुत सी, पर एना ने कदे नई सी सोचिया कि ए एक सिंगर दे रूप विच साब दे सामने आउनगे, इना ने अपने सिंगिंग करियर दी शु आतने भी आतने भी आतने, एमी विर्क ने अपने दोस्तां दे कहनते ए सोंगरी कोड करवाया, ते यूटूब ते अपलोड करवाया, एक गाना बहुत सुपरहिट होया, जिस नाल एमी विर्क नू म्यूजिक कंपनी वालेयां दे फोन आउने शुरू हो गए, के बाई शोंक लई गाया सी, पर जदों ए सुपरहिट हो गया, ता एमी ने सिंगिंग नू अपना करियर पना उन्दा फैसला लेया, एमी विर्क दे इस कम विच उस दे मादा पिता ने भी पूरा साथ देता, इस पिछों एमी विर्क ने पिछे मुड के नहीं देखिया, ते होर भ तेरा विच एमी विर्क दी पहली एलबंब जटीजम आई, इस विच जिनने वी गाणे सी साबनू लोकाने बहुत जादा प्यार देता, इस एलबंब लई एमी विर्क नू पीटीसी मुजिक अवार्ड वलो बेस्ट एलबंब ओफ द इयर ओफ द अवार्ड नाल सनमानित क जिनने वी शौन्ड विर्क लियुज किता गया सी, दोस्तों आप्पा जे एना दे सुपरिट सोंग्स दी कल करिये, ता एमी विर्क ने जिनने वी सोंग्स आई सारे सारे सुपरिट होइ जिवे बुलट वसेस चमक चलो, जिन्दाबाद यारियां, किसमत, हस यां खेडिया एमी विर्क वल्लो गाया हर सोंग सुपर हिट होया इस तो इलावा जे दोस्तों आपा एमी विर्क दे फिल्मी करियर दी गल करिये ता एमी विर्क ने 2015 विच आई अंग्रेज मुवी विच अमरिंदर गिलनाड पहली पंजाबी मुवी विच काम कीता ते इते ही इना दे फिल्मी करियर दी शुरुवात होई इस फिल्म विच इना ने बहुत वधिया पो मिका निभाई जिस करके 2016 विच एमी विर्क नूँ बेस्ट डेब्यूट एक्टर अवार्ड और पीटिसी फिल्म अवार्ड दे नाड सनमानित कीता गया इस पिच्छो एमी विर्क दा हो उसला एना बाद गया कि इना ने होर भी पंजाबी मुवीज बीच अपना रोल अदा गीता जिमें अर्दास, बंबू काट, निका जैलदार आदी 2017 विच एमी विर्क दी एक होर पंजाबी मुवी निका जैलदार 2 आई इसनों भी लोका ने बहुत पसंद कीता इस तो बाता एमी विर्क दियां एक तो एक सुपरेट मुवीज आउंदिया रहियां जिवें किस्मत, मुकलावा, हरजीता, सुपना, हुआडा, ते किस्मत टू आदी एमी विर्क ने पंजाबी मुवीज दे नाल नाल, दो बोलीवुट फिल्मा विच भी कम कीता, जिना विच पहली फिल्म है रनवीर सिंग दी 83, जो की 1983 दे वर्ल्ड कपनू लेके बणाई गई है, ते दूसरी फिल्म है अजे देवगंदी पुज, जिस विच एमी विर्क एक पाइलेट दा रोल अदा कीता है, ए फिल्म उनिसो का तरदी पार्त पाकिस्तान दी बंडरू लेके बणाई गई है, दोस्तों होना पा गल कर दे एमी विर्क दियां होबीज दी, ता इना नू सिंगी करना, पंगडा पौना, ते क्रिकेट खेटन दे नाल नाल, कुते पालन दावी शोग है, दोस्तों आज आपा गल कीती पंजाबी इंडस्ट्री दे बहुत ही फेमस सिंगर एमी विर्क दे जीवन, ते उना दे म्यूजिक करियर बारे, तोहान नू ए वीडियो किदा लगी, अपने विचार, कुमेंट बॉक्स भी जरूर देो, ते ए भी दस तोहान नू एमी विर्क दी केडी मुवी ते केडा सौंग सब तो ज्यादा पसांद है थोटे नाल संजी करांगे, कि उना नू किस तरा लिखने दा शोंग पया, इसली दोस्तो वीडियो नू अंत तक जुरूर देख्यो, सब्तो पहला दोस्तो अपा गल करदेया सिम्र दुराहा दे जनम दी, ता इना दा जनम 1992 नू लुदे आना जिले दे पिंड दुराहा वि ता ए दो पैन पाई ने इना दे माता जीदा नाम इंदर जीत कोड ते इना दे पिता दा नाम कुलतार सिंगे, दोस्तो होणा पा गल करदेया सिम्र दुराहा दी पडाई दी, ता इना ने अपनी शुरुवाती पडाई, शिरीगुरु नानक सीनियर स्केंडरी स्कूल दु ते इस तों बाद इना ने पंजाब युनिवस्टी चंडी गड़तों मास्टर ओफ आर्ट्स नाल आपनी पडाई कंपलीट कीती, जे दोस्तों अपा सिम्र दुराहा दी गीत कारी दी गल करिये, ता इना नू गीत लिखन दा शौक कोलेज टाइम तो ही पै गया सि, क्योंक ते गाया पहला सोंग पहला पहला प्यार 2017 विच आया सी, इस तों बाद ता सिम्र दुराहा दे होर कवी कई सोंग आये, जिवें पहला वाले, शराब भी, सिम्र दुराहा दुवारा लिखे सोंग होर कई कडाकारा नेवी गाएने, जिनना विच बैटल सोंग निंजा विर्क दवारा गाया गया, इनना सारे सोंग्ज नू लोका ने बहुत ज़्यादा प्यार देता, इस तरह सिम्र दुराहा अग्गे वाददा गया ते 2021 विच इनना ने अपना खुद दा लिखिया सोंग रांजा गाया, इस सोंग दे बोलाने सिम्र दुराहा नू पंजाब पच्छान सिर्फ इस सोंग नाल नहीं मिली, सगो अपनी सत तो अठ साल दी मेंट पिछों मिली है, इस पिछों इनना ने एक होर गीत बुलेट रिलीज कीता, इसनों भी लोका ने बहुत ज़्यादा प्यार देता, अपने म्यूजी करियर दी शुरुवात तो पहला सिम्र सिम्र दुराहा अपने कोलेज बिच होन वाले पंगडे लई बोलियां भी लिख्या कर दे सी, अपने म्यूजी करियर दी शुरुवात दुरान सिम्र दुराहा नाल इक कटना भी वाप्री, जदो इनना दुवारा लिख्या ते गाया मज़ूर सोंग शराबी, किसे ने चोर करके पहला ही यूटूब ते अपलोड कर देता सी, ते जदो इनना ने ए सोंग खुद स्पीड रकोर्ड्स चैनल ते अपलोड करवाया, ता ए डलीट कर देता गया सी, पर बाद विच इसनू फिर तो यूटूब उपर अपलोड कर देता गया, जिसनू तुसी खुद यू कोर्ड, तेलू चेते करदा, नशा, पहला वाले टू, रिमांड, चन ने शिकायत, जिनना नू लोका वलो बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है, सिमर दुराहा दी एकसेल नाम दी अलबम वी आई, जिसनू लोका ने बहुत ज़्यादा प्यार देता, सिमर दुराहा ने ए केवरेट सिंगर बब्बु माना, दोस्तो आजापा गालकिती पंजाबी इंडस्ट्री दे मश्वूर सिंगर सिमर दुराहा बारे, तो हानू ए वीडियो किद्दा लगी, आपने विचार, कोमेंट बोक्स भी जुरूर देओ, ते वीडियो नू लाइक करके, चैनल नू आज आपा गल करांगे पहुत ही मश्वूर पंजाबी सिंगर ते सौंग राइटर गैरी संदू दी परसनल लाइफ ते उस दे म्यूजिक करियर बारे, ते दोस्तो तो हानू एवी दसांगे की 2013 विच गैरी संदू नाल की इंसिडेंट वापरे सी, इसलही वीडियो नू आ कड़ां विच होया, इन्ना दा रियल नाम गुर्मुख संधू है, पर इन्ना ने जदो ऑपने सिंगिंग करियर दे शुरुवात कीती, ते इन्ना ने अपना नाम बदल के गुर्मुख संदू तो गैरी संदू रंख लेया, तान जो इन्ना दा नाम हर इकनू बड़ी आसा इना ने अपने माता पिता दा नाम अपनी गर्दन ते लिखवाया होया है ते ओ एस गलदा सबूत है कि ए अपने माता पिता नाल बहुत ही ज़्यादा प्यार कर देने। ताहले इना ने व्या नहीं करवाया। गैरी संदू ने अपनी पड़ाई अपने पिंड़दे स्कूल वीच ही कीती। ए पड़ाई वीच बहुत हुशे आर नहीं सी पर दुजे पास से एक खेड़ा खेड़न वीच बहुत ज़्यादा वदिया सी। पड़ाई वीच हुशे विचार ना होन करके ए दसवी कलास विच फेल हो गया सी ते उस्तों बाद इनाने अग्येदी पड़ाई करन्दा कोई विचार ना बनाया दोस्तों थोनू दास दईये कि गैरी संदूनू सिंगिंग दा शोंग बच्पन तों ही बहुत जादा सी इसलिए जदों वी उसदे प परवार बहुते पैसे वड़ा नई सी ते जिमे की अपा सब जान दे हां कि एक गाणे नू रिकार्ड करवाउन ले किन्दे पैसे आंदी लोड हुं दिया है सो उस बिले पैसे आंदी तंगी कारण गैरी संदू अपने गाणे रिकार्ड नहीं करवा सक्या दोहियार दो व अपना पहला गाणा रिकार्ड करवाया जो सी मैं नी पींदा हान दिये नी तिरा इश्क प्योंदा नी ते इस गाणे नाल इन्ना नू काफी फेम भी मिलेया इस्तों बाद इन्ना दे होर भी गाणे आए जिमें दिल दे दे साहां तो पेयारया फ्रेश टोर दिन रात इन् सोंग सुपर हिट होया गैरी संदु दी सब्तों पहली एलबम दा नाम फ्रेश सी 2011 विच गैरी संदु नू बेस्ट नू कोमर ते बेस्ट मेल एक्टर दे रूप विच ब्रिट एशिया टीवी म्यूजिक अवार्ड दे नाल सनमानित कीता गया सी इस्तों इलावा गैरी 2013 विच बेस्ट ड्यूट वोकलिस्ट दे तोर ते पिटीसी पंजाबी म्यूजिक अवार्ड दे नाल वी सनमानित कीता गया 2013 विच गैरी संदु ने अपना लिख्या होया इकता आर्मिक गाणावी रिलीज कीता जो इस तरह सी एक गाणा वी गैरी संदु दा बहुत ज़्यादा सुपरहिट होया इस तों बाद गैरी संदु दे होर वी काफी फेमस सोंग जिमें इगो बंदा बाणजा लड़ू ते होर वी आए साल 2014 वीच गैरी संदु दी एक पहली पंजाबी मुवी रोमियो रांजा आई जो बहुत सुपरहिट होई होण तक गैरी संदु दे जिनने वी सोंग आए सारे सुपरहिट होई 2002 विच गैरी संदु दी एक होर पंजाबी मुवी चाल मेरा पुत्त टू आई ते इसनुवी लोकाने बहुत प्यार देता सी ते 2001 विच गैरी संदुने एमी विर्क दे नाल किसमत टू विच भी कम कीता इस्तों बाद गैरी संदु दे होर वी सोंग्स आई जिमें गुड़ लग इश्क ब्यार नी करदा आदी गैरी संदु दा फ्रेश मीडिया रिकोर्ड जे नाम ते एक यूटूब चैनल विया जिस उत्ते गैरी संदु दे अपने गानेता आउंदे ही ने नाल नाल उस्ते होर ना कला करांदे वी सोंग्स आउंदेने इस्तों बिना गैरी संदु दा इक फ्रेश कोलेक्शन नाम दा कपड़ा ब्रैंड स्टोर विया जिस दे स्टोर अमरिसर बटाला ते जलंदर विच हन उन अपना गल कर देयां साल 2013 गैरी संदु नाल वापरे इंस्डेंट वारे ता ओईसी की साल 2013 गैरी संदु नु यूक़्े पुलिस ने फड़ ले आसी इस दा कारण एसी की गैरी संदु नकली पास्पोर्ट तो यूक़्े गया सी ते ओ ओ थे गैर कानुनी तरीके देनाल रह रहा सी जिस करके गैरी संदुनू जेल वी जाना प्या सी जेल विच ही गैरी संदुने इक तेरा सहारा मिलजे बाबा दुनिया दी परवान ही करदा ए सोंग लिख्या सी चार दिन दी जेल पिछों गैरी संदू नू डिपोर्ट करके यूख के तो इंडिया वापिस पेज दिता सी पर जदो ए सुपर हिट हो गया ता फेर इसनू दो हियार उन्नी विच इंगलैंड विच रहन दी इजाजत मिल गी इंगलैंड विच इना नू सारे फ्रेशी कहके बलाओं दे सी इस करके इना ने अपने यूटूब चैनल ते कपड़े ब्रैंड नू फ्रेशी नाम नाल शुरू कीता दोस्तो जे अपा गैरी संदू दियां होबिस दी गल करिये ता इना नू कुड सवारी करना सोंग दिलिखन दे नाल शोंग सुनना वी बहुत पसंद है ते इस तो इलावा इना नू कुट्रे पालन दा वी शोंग है दोस्तो आज जे अपा गैल कीती पंजाबी सिंगर गैरी संदू दी परसनल लाइफ बारे उमीद है तो हानू ए वीडियो पसंद आई होवेगी दोस्तो तो हानू गैरी संदू दा केडा सोंग सबतो ज्यादा पसंद है कोमेंट बोक्स वीच जरूर दसो अज असी गाल करांगे पंजाबी इंडस्ट्री वीच तेजी नाल फेमस होई सिंगर काका बारे जिनना ने अपने कुछ गाणय नाल ही पंजाबी इंडस्ट्री वीच पहुत वटा नाम पणालया अज असी सिंगर काके दी लाइफ स्टोरी ते स्ट्रागलिंग लाइफ पारे गल करांगे कि किमें उनना दे गाने तेजी नाल हेट हो गए सो ज वीडियो चंगी लगे ता चाल्दी चाल्दी वीडियो नू लाइक जरूर कर देओ दोस्तो काके दे गाय होएगी जिसने भी सुने ओही इनना दा फैन हो चुका है अते आज इनना गाणया नाल ही तोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जिमें इंस्टाग्राम, फेस्बुक ते यूटूब ते लखा शोट वीडियो इनना दे फैन्स दुवारा बनाया जा रहिया ने सिंकर काके दा जनम अगस्त दे महीने सन 1994 विच पटेाला जिले दे एक निक्के जहेपिंड चंदू माजरा विच एक गरीव फैमली विच होया इनना दा नाम रविंदर सिंग है इनना दा रंग सामलाय अते कद पंज फुट अठ इंच है इनना दे माता पिता वटा प्रा ते प्रा दी वाइफ ते उनना दा बेटा यानी की इनना दा पती जा समेत एक आर विच छे जी हन इनना दे पिता जी राज मिस्तरी ने ते इनना दे वड़े प्रा एक प्राइवेट जोब कर देने दोस्तो शुरू विच काके ने अपनी पड़ाई अपने पिंड़ दे स्कूल विच कीती ते उस्तों बाद अपनी अग्ये दी पड़ाई एना ने पंजाब इंस्टिटूट ओफ टेकनोलजी राजपुरा विच अडमीशन ले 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 अते ओथे एना ने बीटेक मकैनिकल इं Venual Functions विच पाग लेंदे ते गाणे गाऊन दे सी ते कोलज वीच भी एिसे तरह ही पाग लेंदे रहे होड़ी होड़ी इना ने सिंगिंग नूँ अपना पैशन बना लेया हलांकी इना दे पिता जी इना नूं सिंगिंग करं तो रोगदे सी क्योंकि ओना दा कहना सी की काक सिंगिंग करन तो नहीं हटेया इंजिनिरिंग दीपड़ाई पूरी करन तो बाद काके ने सोचिया कि म्यूजिक इंडस्ट्री विच पैर रखेया जावे पर उसनू पता सी कि इसली बहुत सारे पैसें दी जरूरत है उस वेले पैसें दी तंगी कारण ओ अपने गाने त्या कर दे सी दोस्तों इस तों इलावा काके ने मोहाले विच कई जोब्स कीती हैं जिस दे नाल जदों उसकोल कुछ पैसे बन गए ते कुछ पैसे अपने दोस्ता तो इकठे कीते ते अपनी पहली एलबंब नवंबर 2019 विच रिलीज कीती जिस दा नाम है सुर्मा जो की काके न अपने दोस्ता नाल मिलके बनाई सी इस नाल उस नू कुछ खास सफलता नहीं मिली पर उसने अपनी हिम्मत जारी रखी जोदो मार्च 2002 विच लोगडाउन लगया ता काके नू नोकरी चटके करे आउना पया ओ अपने उपर आले कमरे विच रेंदा सी ते हर्मोनियम लेके प्रेक्टिस करदा रेंदा ते सोंग लिखदा लोगडाउन दरान काके ने एक नमा सोंग लिखिया ते रिलीज कीता जिस दा नाम है कै लेंड दे इस गाणे नू लोका ने एनना ज़्यादा पसंद कीता कि इस गाणे ने काके नू रातो रात स्टार बना देता ए सोंग काके दी उमीद तो भी ज़्यादा वेरल होया ते रिलीज हों तो कुछ कंटेया बाद ही ए यूटूब दे ट्रेंडिंग विच पहुंच गया इस गाणे दे कुछ दिना बाद काके ने होर दो गाणे गाए तीजी सीट ते लिबास काके द्वारा गाया गया लिबास सोंग पहला वाले सोंग तो भी वद वैरल होया ते ए सोंग भी ट्रेंडिंग विच चलेया ते इस गाने तो बाद काके ने एक होर सोंग रिलीज कीता जिस दा नाम है टेंप्रेरी प्यार ए गाने काके दे बहुत ज़्यादा फेमस होए इस तों बाद बते एरियां म्यूजिक कमपणियां दे ओफर आये पर काका किसे नालवी काम करन विच राजी नहीं होया काके ने इंस्टाग्राम ते एक पोस्ट विच केहा कि मैं ना अपने गीत वेच दा हाँ ते ना ही किसे दे गीत लेके गा रहा इक वेडा जी जदों काके दे पिता जी उसनु सिंगिंग करन तो रोग दे सी पर जदों ओं काम्याब हो गया ते जदों लोक काके दे पिता जीनु वदाईया दिन दे ते फोटों लेंदे तां ओह बहुत ज़्यादा खुश होंदे अते अपने पुत्तर ते गरब महसूस कर दे जदों काके दा सोंग के लेंड दे आया तां उस दे पिता नु कुछ पता नहीं सी पर जदों उस दे पिता नु लोक का तो पता लगया कि उस दा पुत श्टार बन गया है ओ बहुत ज़्यादा खुश होए अज काके दा पंजाबी इंडस्ट्री विच एक बहुत वड़ा नाम बन चुका है पर ओ इस लाइफ तों कुछ खास खुश नहीं हन ओ ता अपनी नॉर्मल लाइफ ही जेवना पसंद कर दे हन इना ने अपने पिता नू इक आगया करी पुत होंदा वी सबूद देता पहला ए इंजनियर बने ते फेर सिंगर जिस करके इना ने अपने पिता दा सुपना वी पूरा कीता ते अपना सुपना वी पूरा कीता काका मेनत नू ही रब मानदा है इस तों इलावा काके नू वर्काउट करनदा भी शोंक है जिस नाल एना दी बोडी भी फिट है इस दे इलावा एना दे होर शोंक जिमें ड्राइविंग प्लेइंग म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट ते फोटोग्रफी करना बहुत पसंद है अज आपा गाल करांगे पंजाबी इंडस्ट्री दी मशुहूर फेमस सिंगर मेस्ट पुजावारे जिसनू ड्यूट क्वीन भी किया जान्दा है क्योंकि उनना ने बहुत सारे ड्यूट सोंग भी गाय हन जिनना सोंग जुनू लोका ने बहुत ज़्यादा प्यार देता दोस्तो मिस्ट पुजादा जनम 4 दिसंबर 1980 राजपुरा विच होया एना दा रियल नेम गुरिंदर कोर कैंट है परकार विच सारे एना नू मिस्ट पुजादे नाम नाल बलाउंदे हन ते ए इसे नाम नाल ही मशूर होय एना दे पितादा नाम इंदर पाल कैंट ते मातादा नाम सरोज देवी है मिस्ट पुजादे परादा नाम मनपरीत कैंट अते पैंदा नाम मनिंदर कोर कैंट है कार विच ए तिन पैंड पाई हन दोस्तों जे तोहानू भी नहीं पता कि मिस्स पुज़ा दा व्याज होया है जा नहीं ता आओ तोहानू थास देया मिस्स पुज़ा दा व्याज 2010 विच पंजाबी इंडस्ट्री दे प्रोड्यूसर रोमी टेली नाड होया पर इस गल दा बहुत काट लोका नू पता है क्योंकि मिस पुजा ने अपनी मेरिज दी कोई भी फोटो सोशल मीडिया ते पोस्ट नहीं कीती ए मिडल कलास पैमली नू बलोंग करदे हन ते इस दे नाल ही तोहानू दस दये की मिस पुजा नू सिंगिंग दा शोंक पचपन तोहीं बहुत जादा सी इस लई ए हर सिंगिंग कॉंपिटिशन विच पार्टी स्पेड करदे रहेंदे ते फस्ट वी आउंदे सी इना दे पिता जी इनानू सिंगिंग सिखाऊन लेई सवेरे जल्दी उठाऊं दे ते प्रैक्टिस करन ली गैंदे ते खुद मिस पुजा नू सिंगिंग कलासा लवाऊन लेई साइकल ते जान दे सी मिस पुजा ने अपनी शुरुवाती पड़ाई इशर पबलिक स्कूल ते CM सीनियर स्केंडरी स्कूल राजपुरा विच कीती इना ने म्यूजिक दी MA अते B.A. पंजाबी युनिवस्टी पटेला तो कीती मिस पुजा नू बुक्स पड़न ते योगा करन दा बहुत शौक है एना ने अपनी प्रोफेशनल सिंगिंग शुरु करन तो पहला पटेल पबलिक स्कूल विच एज अ म्यूजिक टीचर ते तोर ते जोग कीती इक बारी मिस पुजा एक कॉंपीटिशन विच गा रहे सी ते ओथे एना नू जैली मंजीत पूरी ने सुनेया इस दे बारे उना ने फेमस डायरेक्टर लाल कमल नू तस्या क्योकि उना नू एक सोंग विच ड्यूट करन ली फीमेल सिंगर दी लोड सी इस तरह मिस पुजा ने पंजाब भी इंडस्ट्री विच पैर रखेया दोस्तों मिस पुजा सो तो वाद सिंगर नाल कम कर चुकी है तोहियार छे विच मिस पुजा दा पहला सोंग जान तो प्यारी आया जिसनों लोका ने बहुत ज़्यादा प्यार देता इस तों बाद मिस पुजा दी पहली एलबम रोमेंटिक जट आई इस एलबम ने बेस्ट इंटरनेशनल अवार्ड भी जित्या जो की उस समय विच एक बहुत वड़ी जित्सी 2010 विच पंजाब बन चन्ना सची मुची सोंग आया दोस्तों मिस पुजा दीया 300 वद एलबम आ चुकिया हन ते 800 वद म्यूजिक वीडियो विच कम कर चुकी है ते 3000 वद सोंग्स आ चुके हन इनना विचों बहुत सोंग्स मशूर हन मिस पुजा ने अपना पहला लाइफ शो कैनेडा विच डेब्यू कीता दोस्तों तो हनु दस दीये मिस पुजा दे फेवरेट सिंगर लखविंदर वडाली मनमोन वारिष ते सुरिंदर कोर हन मिस पुजा ने बहुत ही थोड़े समय विच बहुत सारा काम कीता ते एक नवा रिकोर्ड बनाया एनना काम करने विच लोग कई सारी उमर लगा दिन देहान पर मिस पुजा ने लाइफ विच बहुत सफालता हासिल कीती सो ए सी दोस्तों मिस पुजा दी बायोग्रफी ते तो हनु ए पूरी वीडियो के में लगी अपने विचार कमेंट बोक्स विच जरूर लिखे हो अजी सचीकाल दोस्तों सब तो पहला तो आटा पंजाबी क्राउड विच बहुत बहुत स्वागत है आज जसी गल करांगे पंजाबी इंड़स्ट्री दे मशूर का एक सिंगा बारे जिना ने अपने दो गणया नाल ही पंजाबी इंड़स्ट्री विच एनना क नाम बनाल लुख करने पंचने केडियां करने केंड़ाइँ संगben लिखने दा सौंख किमें प्याती। इना दे पिता पुलिस विच एसाई लगे होए ने ते इना दे माता जी हाउस वाइफान सिंगे नूं गाई की दा शोंक बचपन तो ही बहुत जाइदा सी क्योंकि एना दे पिता जी खुद लिखारी ने ते एना ने कदे वी नहीं सी सोचिया कि ए एज लिरिक्ष्ट सब दे सामने आउन गे दोस्तों एना दा सफर 2012 विर शुरू होया जोदों एना ने अपना पहला गाणा खुद लिखके खुद गाखे फेस्बुक पेज दे शेयर कीता सी उस गाणे नू लोग का ने एना ज़्यादा पसंद कीता सी कि उना दा होशे आरपूर जिले विच नाम हो गया इना नू लोग बिले दे नाम ना जानन लग पे ते उस तों बाद सिंगे दी लाइब विच एक अजेहा इंसिडेंट वाप रहा ते उस इंसिडेंट तो बाद सिंगे ने ठान लेया कि ओ एक दिन बहुत ही उपर जावेगा दरसल गाल कुछ इस तरह होई कि जदों सिंगे दी एक वीडियो बहुत ही जदा वाइरल हो रही सी उस तो बाद सिंगे नू किसे बंदे दा फोन आया ते उस बंदे ने सिंगे तो गाना लें ली किया आते रेड दी गल फाइनल होन तो बाद और सिंगे नू जानदा जानदा अजेही गल कह गया जो सिंगे दे बहुत ही देलते वज गई जी हां दोस्तों उसने सिंगे नो कहा सी तूं केड़ा कोई वड़ा है पीराइक उटी हैं जो तूं एडियां एडियां गला मार दें एगाल सिंगे दे बहुत ही जादा मानू लग गई ते उसतों बाद सिंगा कुछ बनन लई चंडी गड़ आ गया रात नो एक डेड़ वजे यारा बेलियां दी स्पोर्ट सदका उस दी मुलाकात डीजे फलो नाड होई जो की बहुत ही वड़ा नाम है अते बहुत ही वड़े म्यूजिक डिरेक्टर मनने गए ने उस टाइम ही ओना ने सिंगे नो डीजे फलो दे समने खड़के एक वड़ा गाना जिसदा नाम है बदनाम जो की मनकीरत अलक दिवाज विच बहुत ही जादा नेट दे वाइरल होया ते उस गाने दे बोल डीजे फलो दे माननू लग गे उस तो बाद अगले दिन ही सिंगे नो स्टूडियो विच बला लया गया जित ते उस दी मुलाकात मलकीरत अलक नाल क दरवाई गई ते उस तों बाद उनना नूँ एक होर बहुती वड़ा सोंग देता जो की यूटूब ते ट्रेंडिंग विच चले आ जिसदा नाम है जाट दी कलेप वी नियूज बन गई इबनगी ने हुदी जाक्त मोरे आगया हांजी सत श्री अकाल दोस्तों साब्तों पहला तोड़ा पंजाबी क्रावड इच बहुत बहुत स्वागत है अज जब गल करांगे पंजाबी इंडस्ट्री दे मशूर गीतकार चर्नल इखारी वारेज जिन्नाने अपनी कलम दे नाल पंजाबी इंडस्ट्री नू चंगे गीतते के अपना ही नहीं सगो अपनी मा बोली दावी नाम उच्चा गीता है जिन्नाने अपने गीतांदी बदोलत रंजीत बावाते होर कई कलाकारानू वड़े वड़े स्टार बना देता है चर्ण लिखारी दे गीत्ता दी जिन्नी तरीफ करिये उनी कट है दोस्तो चर्ण लिखारी दा जणम साल 1987 विच जिला तरन तरन दे पिंड निका पुझर विखे होया इन्ना दी माता जी दा नाम सुरिंदर कोर ते पिता दा नाम वर्याम सिंग है इन्ना दा व्याँ तोहजार स्ताराँ विच रंजीत कोर दे नाल होया इन्ना दा बच्पन दा नाम चरन जीत सिंग सी पर ए चर्ण लिखारी दे नाम नाल मशुूर होये इन्ना दा बच्पन बहुत गरीबी विच बीत्या जिस कार्ण ए पांज कलासा तो अग्गे ना पड़ सके इन्ना ने कार्च लाउन लेई तेहा अडियां वी कीतियां ते अपने मामा जी कोल एक आटा मिल विच कम वी कीता इन्ना दे मामा जीनू गीत लिखन दा बहुत शों जिना तो प्रेरित होके ए वी गीत लिखन लग पे इन्ना ने अपनियां कई कवितावा लिखियां ए शिव कुमार बटालवी ते वारिशादी कवितावा नू चानाल पड़ दे चर्ण लिखारी दी कलम आज पंजाबियां दे दिला ते राज कर रही है दोस्तो चर्ण लि मुलाकात मनमोहन वारिस नाल होई इन्ना ने मनमोहन वारिस नू इक गीत लिखे दिता मुती शान के वपारी ले गया असी रहे गे रेत शान दे ए गीत बहुत सुपर हिट होया मनमोहन वारिस ने ही चर्ण जीत सिंग दा नाम बदल के चर्ण लिखारी रख्या सी इस तो प चर्ण लिखारी दे चर्चे कले पंजाब विची नहीं सगो परदेशा विचवी हन पर ओन्ना ने कदे बाहर ले देश जानवारे नहीं सोचया क्योंकि ओन्ना दा कहना सी के में पंजाब विची ठीक हां ते मेंनू अपने पंजाब नाल बहुत ज़्यादा प्यार है इस गाने दे नाल रंजीत बावे दा नाम पंजाबी इंडास्ट्री दे सूपर हिट सिंगरा विच आउन लगपें चर्णा लिखारी ने होर कई गीत लिखे जो रंजीत बावे ने गाए जिवें में नू फेर दुवारा बापू गलान दसल होर दिया जिस गाणे नू सुनके रू कंब जान दी है इस गाणे विच पार्त पाकिस्तान दी वंड़दा हाल ब्यां किता होया है इस तों बाद एक तारे वाड़ा बाबा ए गीत भी बहुत ज़्यादा सुपर हिट होया चर्णा लिखारी दे लिखे होई गीत रंजीत बावा ने चार ही गाएने पर इनना गीता ने रंजीत बावा नू एक वड़दा पंजाबी सिंगर बना देता है जे चर्णा लिखारी दे होर गीता दी गाल करिये ता एमी विर्क दा फिलम बैलार्स विच गाया गीत संदूरी ते अमरिंदर गल दा बंबू काट फिलम विच गाया होया गीत जिंद अते निक्का जैलदार फिलम चे एमी विर्क दा गाया वट्टा दे तुरे पटवारी इस्तों इलावा होर बते रे गीत हन आउन वड़े समय विच चर्नलिखारी दे गीत होर भी वदिया आ रे हन दोस्तों चर्नलिखारी नू साहित पड़नदा बहुत शोक है इन्ना कोल बहुत सारियां किताबा हन एस साहित का गाने भी बड़े चानाल सुन्दे हन ए गुर्दासवान नू दो वारी मिले हन इन्ना ने मान साहिबदा नाम भी अपनी डफली ते लिहा होया है जदों पहली वार चर्नलिखारी दोजार उन्नी विच न्यूजिलेंड गए ता उन्ना नाल होर मित्तर सापण कोटा राणा मादोचा न्डियाणा वी गए जित्थे उन्ना नू अपने प्रदेशी मित्तरा तो बहुत ज्यादा मान सम्मान मिले वैसे चर्नलिखारी पंजाब विच रह के साधी जिन्दगी जियोण विच बहुत ज्यादा कुशान इन्ना ने लहा और गीत इसलही लिख्या क्योंकि इन्ना दा नान का प्रवार पाकिस्तान तो आया सी उस गीत नू लोकाँ वल्लों बहुत प्यार मिले दोस्तों चर्नलिखारी जी अपने प्रवार नाल पिंड निका पुजर विच खुशी नाल रह रहन रब एना नू खुशियां बक्षे दोस्तों आज आपा गल कीती मशूर पंजाबी गीतकार चानल लिखारी बारे ते दोहा नू ए वीडियो के दा लगी कोमेंट विच जुरूर दसे हो ते अगली वीडियो सी किस सिंगर दी बायाग्राफी ते लेके ये एवी सानू कमेंट विच जुरूर दसे हो इस दे नाल ही होन लेंदे हां तो हटे तो इजाज़त ता नवाद अजी दोस्तों साफ्तों गला तोड़ा पंजाबी क्राड विच बहुत बहुत सवागत है आज आपा गाल करांगे पंजाबियां दे दिलांदी तड़कन ते कडियां दे बादशा कुलदीव मानक जी दे जीवन बारे क्योंकि ओना द्वारा गाईयां गईयां कलियां अज भी बहुत ज्यादा मश्वू उरहन दोस्तों कुलदीव मानक जी ने बहुत ही सोने गाणे पंजाबियां दी चोड़ी विच पाके आपना अते पंजाबी मा बोली दा नाम उच्चा कीता ते एनना ने अपना पूरा जीवन पंजाबी इंडस्ट्री लेई समर्पित कार देता जिसनू रहन्दी दुनिया तक याद कीता जावेगा दोस्तो कुल्दीब मानक जी दा जणम 15 नवंबर 1951 इस्वी विच बठींडा जिला दे पेंड जलाल विखे पिता निका खान दे कार होया सी इन्ना दे पिता जी ने इन्ना दा नाम लतीफ मोहम्मद रख्या इन्ना दे दोपा ईवी सन इक दा नाम सदीकी ते दूजे दा नाम रफीकी कुल्दीब मानक जी ने अपनी शुरू दी पड़ाई अपने जलाल पिंड दे गोवर्मेंट स्कूल विच शुरू कीती कुल्दीब मानक जी नूँ सिंगिंग दा शौंक बचपन तो ही बहुत ज्यादा सी क्योंकि उन्ना दी अवाज बहुत वदिया सी इस्तों इलावा दोस्तों कुल्दीब मानक जी नूँ होकी खेटन दा भी बहुत शौंक सी इस करके ए जदो वी शाम नूँ खेट दे सी ता लोग एन्ना दी गेम नूँ देखन नी जुड़ जान दे सी एन्ना दी गेम दी लोग पहुत तरीफ करते सी इक वरी जदो एन्ना दे स्कूल विच प्राइज डिस्टिब्यूट फंक्शन होया सी जिस विच पंजाब दे मुख मंत्री सरतार कैरो सिंग भी पहुँचे होय सान इस फंक्शन विच एन्ना ने काना गाउना सी जदो उन्ना ने कुलदीब मानक जीदी अवाज सुनी ता ओ एन्ने खुश होय कि उन्ना ने एन्ना दा नाम लतीफ मोहम्मद तो कुलदीब मानक राख देता अते आज ए इसे नाम नाढ़ी मशू हूर हन इन्ना ने खुशी मोहम्मद कवल नू आपना गुरू मन्या जोकी अमरीसर दे पेंड़ पुटी वाला दे रहन वाले सान ते अग्गे जाके जय जीवीने कुलदीब मानक जीनू आपना गुरू मन्या जिवे की अपा सब जान दे हा की कुल्दी मानक जी पठींडा दे रहन वाले सी पर ओ अपने सिंगिंग दे शोंकनू पूरा करनली लुदे आना चले गे सी जित्थे ओ उस समे दे पहुत ही मशुहूर कलाकार हर चार्न गरेवाल ते सीमा जीत कौर नू मिले ते ओना नाल एक दिल्ली चले गए जोदो ओना ने मानक जी दी अवास सुनी ता ओवी मानक जी दे फैन हो गए एथे मानक जी ने बाबू सिंग मान मराडा वाले दा लिखिया पहला गाना जीजा अखिया ना मार वे में कल दी कुडी रिकोर्ड कीता गया दोस्तों कुल्दीब मानक जी ने अपनी 16-17 साल दी उमर विच्च ही अपना पहला गणा रिकोर्ड करवा ले आ सी इस तों बाद उन्ना दा एक होर गणा सीमा नाल रिकोर्ड होया जेड़ा बहुत ज्यादा सुपर हिट होया सी जिस दा नाम है लोंग करा मित्रा मचली पाउन गे मापे इस गाणे नाल कुल्दीब मानक जी ने अपनी एक वक्री पहचान बना आ ले सी दोस्तों इस तो इलावा होर भी अजे गाणे हन जो कुल्दीब मानक द्वारा गाए गए ते सुपर हिट होये जो अजवी लोकां ते दिला विच तढ़कना वांग वजदे हन इनहाद सब तो फेमस होया गाना माह उंदिया मा ओड्या वालेओ जो अजवी लोकां दवारा बहुत सुनेया जन दगा है इनना दे होर गाने जिमें तेरे टिले तों सूरत दिसती हीर दी छेती कर सरवन बच्चा पाणी पिला दे मिर्चा साहिवा ए गाने बहुत ज़्यादा मशुहूर होए दोस्तो जे अपा कुल्दीव मानक जी दे एलबंब ते सिंगल ट्रैक गीता दी गाल करिये ता ओ बहुत ज़्यादा हन दोस्तो कुल्दीव मानक जी नू गाउन दा हुनर अपने वड़े वडेरें तो मिले आ सी क्योंकि ओना दे वडेरे एक बहुत ही वदिया रागी सान जोकि नाबे दे महाराजा हीरा सिंग दे तरबार विच कथा कीरतन कर दे सी ओना दी कथा कीरतन महाराजा जी नू बहुत पसंद सी दोस्तो कुल्दीव मानक जी दा व्या सरबजीत कोरनाल होया ते एनना दे कार दो बच्चियाने जनम लेया एनना दे पुतर दा नाम युद्ध वीर मानक तेती एदा नाम शक्ती मानक सी इस्तों इलावा दोस्तों जे आपा कुल्दीव मानक जीदियां फिलमा दी गाल करिये ता एना दी पहली फिलम साइदन जोगन 1989 विच आई जिस विच एना ने साथो नहीं मजियां चार हुंदियां सोंग गाया ए फिलम बहुत सुपर हिट होई 1980 विच लंबरदार नी जिस विच एना ने यारांदा ट्रक बलिये सोंग गाया 1980 विच बल बीरोपा भी फिलम आई जिस विच एना ने थोड़ी जी अपनी पु मिकावी निबाई सी ते 1983 विच एना ने ससी पुन्नू फिलम विच आज जती इक राजे दी सोंग गाया ए सब फिलमा बहुत सुपरहिट होयां दोस्तों तो हनू इक होर कालदस दिये कि एक वार कुल्दीव मानक जी साल 1996 विच अजाद पार्टी दे उमीद वार वज्जो बठींडे तो पारलिमेंट इलेक्शन्स विच भी खड़े होय सी दोस्तों साल 2011 विच तीन वंबर नू ओ माणा दिन आया सी जदो साथे हर्मन प्यारे कुल्दीव मानक जी साथ साल दी उमर विच इस दुनिया नू हमेशा ली अलविदा कह के अपने करोडा फैन्स नू छाटके चले गए पर दोस्तों एक होर गा लपा में अज कुल्दीव मानक जी साथे विच नहीं रहे पर उना दे गाने हमेशा ही अमर रहेंगे दोस्तों एसी कुल्दीव मानक जी दी बायोगरफी ते तोहा नू ए वीडियो किद्दा लखी सानू कोमेंट विच जुरूर दसे हो ते ए वी दसे हो की कुल्दीव मानक जी दा केडा सोंग तोहा नू सब तो वदेरे पसंद है इस दे नाली दोस्तों असी लेंदे हा तो आड़े तो इजादत तुसी देख देरो पंजापी क्राउड तानवाद